तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के फिजिक्स का संपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक इसके पहले वाले वीडियो में यानी कि कल के दिन मात्र मात्र तीन घंटा उनचास मिनट में मैं आप लोगों को पूरा फिजिक्स कंप्लीट कराई थी। टेंथ क्लास का जो फिजिक्स है, भौतिक विज्ञान, फिजिक्स में जितना भी चैप्टर है हर एक चैप्टर को, सभी चैप्टर को मात्र एक वीडियो में कल के दिन कंप्लीट करा चुकी हूँ। तीन घंटा उनचास मिनट का मात्र वीडियो है। पूरे तीन सौ पैंसठ दिन की तैयारी तीन घंटा उनचास मिनट में एकदम ज़बरदस्त अंदाज में करा चुकी हूँ और ज़बरदस्त आप लोगों का रिवीजन भी हो चुका है। तो अगर जो लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करिए और आराम से उस वीडियो को देख सकते हैं और ज़बरदस्त अंदाज में रिविज़न कर सकते हैं। और जो स्टूडेंट का फिजिक्स का कुछ कुछ टॉपिक छूट चुका है तो वो उस वीडियो को देखकर भी कवर कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में जिस तरह कल का वीडियो जो था टेंथ क्लास के फिजिक्स का mahamarathon video था, उसी तरह आज का ये जो वीडियो है ना, ये टेंथ क्लास के फिजिक्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का mahamarathon video है, यानी कि संपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के मात्र इस एक वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। फिजिक्स के सभी चैप्टर से जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो जो क्वेश्चन आप लोग के प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और जो क्वेश्चन आप लोग के अभी फाइनल एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं, सभी तरह का क्वेश्चन शामिल है। मतलब कि आज के इस वीडियो में आप लोगों का ज़बरदस्त ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का रिवीजन होने वाला है। अगर आप लोग इन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लेते हैं तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि फिजिक्स में आप लोगों का एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड होना चाहिए आप लोगों का। स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दे। So now without any delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, लिखा हुआ है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसमें से आप लोग को सही विकल्प को चुनना है, करेक्ट ऑप्शन। आप लोग सबसे पहले अपने हिसाब से आंसर बताइएगा और जब मैं आप लोग को सही आंसर बताऊंगी तो आप लोगों को आंसर मिलाना है कि आप लोग कितना क्वेश्चन का आंसर सही कर पा रहे हैं और कमेंट में भी लिख कर बताना है कि आप लोग कितना क्वेश्चन का आंसर सही किए हैं। इससे आप लोग की प्रिपरेशन की जांच हो जाएगी। जिस क्वेश्चन का आप लोग आंसर सही सही बता दे रहे हैं तो अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों का गलत हो जा रहा है तो उस क्वेश्चन का आंसर जब मैं सही बताऊंगी तो उसी वक्त उसका सही आंसर याद कर लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला सवाल है कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है, आधी होती है ना, एफ बराबर आर बाई टू। आप लोग पढ़े हैं ऑलरेडी, फिजिक्स का वन शॉट वीडियो अपलोड हुआ था, उसमें ये हर एक चीज़ बताई हूँ। एफ बराबर आर बाई टू यानी कि फोकस दूरी जो है वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। तो देखिए आधी होती है, ऑप्शन नंबर ए धीरे से टिक कर दीजिए। दूसरा सवाल देखिए, दूसरा सवाल है कि किसी वस्तु का आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है किस दर्पण में, मतलब आभासी प्रतिबिंब और आवर्धित प्रतिबिंब किस दर्पण में बनता है, तो वो बनता है अवतल दर्पण में। सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए अवतल दर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री कि प्रकाश की एक किरण किसी समतल दर्पण पर साठ डिग्री का कोण बनाते हुए टकराती है तो उसका परावर्तन कोण होगा। कोई किरण साठ डिग्री का कोण बनाते हुए आती है। ये किरण आई, इस पर लंब खींच दीजिए, ये साठ डिग्री का कोण बनाते हुए आई है, ठीक है, साठ डिग्री का कोण है। तो बताइए टकरा कर कितने डिग्री के कोण पर जाएगी? तो साठ डिग्री के कोण पर ही जाएगी ना, क्योंकि परावर्तन का नियम कहता है कि जितने एंगल पर किरण आती है उतने ही एंगल पर वो वापस लौट जाती है, ठीक है, यानी कि आपतन कोण इज इक्वल टू परावर्तन कोण, ठीक है, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो साठ डिग्री पर अगर वो आई है तो टकरा कर कितने एंगल, कितने डिग्री के कोण पर जाएगी? तो साठ डिग्री के कोण पर ही जाएगी। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए साठ डिग्री, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी वस्तु को एक दर्पण के सामने निकट रखने पर प्रतिबिंब सीधा बने किंतु दूर रखने पर उल्टा प्रतिबिंब बने तो वह दर्पण होगा। कौन सा दर्पण होगा? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी अवतल दर्पण। अवतल दर्पण is the correct answer. Side mirror के रूप में उपयोग होता है किस दर्पण का? तो उत्तल दर्पण का। देखिए यहाँ पर लेंस टाइप हो गया है, दर्पण रहेगा, उत्तल दर्पण, ठीक है, यहाँ पर भी दर्पण रहेगा। तो साइड मिरर के रूप में याद रखना है उत्तल दर्पण का यूज होता है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि सोलर कुकर में व्यवहार किया जाता है, वो होगा अवतल दर्पण। सिक्स का भी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अवतल दर्पण। मतलब सोलर कुकर जो है ना वो अवतल दर्पण की तरह ही व्यवहार करता है। गोलीय दर्पण में दूरियों को सदा किसके सापेक्ष मापते हैं? गोलीय दर्पण में दूरियों को सदा यानी कि हमेशा हम लोग ध्रुव से मापते हैं ना, तो सेवन का option number A is the correct answer, ध्रुव से, ठीक है। उसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनंत पर स्थित किसी बिंब का प्रतिबिंब अवतल दर्पण के फोकस पर बनता है तो उसका आवर्धन क्या होगा? तो जी हाँ, एम बराबर यानी कि मैग्निफिकेशन, आवर्धन इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है, सर्च लाइट का जो परावर्तक सतह होता है वो होता है अवतल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दर्पण में केवल आभासी प्रतिबिंब बनता है? किस दर्पण में सिर्फ और सिर्फ आभासी प्रतिबिंब यानी कि वर्चुअल इमेज बनेगा? तो देखिए इसका जो सही जवाब होगा बहुत आसान है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा भी गया है और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, समतल तथा उत्तल, क्योंकि समतल दर्पण में भी आभासी प्रतिबिंब बनता है और उत्तल दर्पण में भी आभासी प्रतिबिंब बनता है, इसी वजह से समतल तथा उत्तल दोनों हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि समतल दर्पण में प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी? तो समतल दर्पण में प्रतिबिंब की जो प्रकृति होगी वो होगी आभासी तथा बराबर, क्योंकि समतल दर्पण जिसमें हम लोग अपना चेहरा देखते हैं जिस दर्पण में, वो आभासी प्रतिबिंब मतलब कि उसमें जो इमेज बनता है वो आभासी यानी कि वर्चुअल होता है तथा वस्तु के बराबर होता है इमेज। जितना हम जितना हम लोगों का चेहरे का साइज़ होता है उतना ही साइज जो है इमेज का भी होता है। दर्पण में जो हम लोग प्रतिबिंब, हम लोग अपना इमेज देखते हैं, हम लोग के शरीर के बराबर ही इमेज बनता है, ठीक है ना। तो आभासी तथा बराबर, option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। देखिए बहुत बार पूछा गया है, दो हज़ार बारह में भी पूछा गया है, दो हज़ार पंद्रह में भी पूछा गया है। क्वेश्चन है कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं। इतना हलवा क्वेश्चन पूछा गया, आप लोग देख सकते हैं। आप लोग जानते हैं कि प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं, ठीक है, option number B is the correct answer. Next question कि गोलीय दर्पण में फोकसांतर एवं वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध क्या है? एफ बराबर आर बाई टू किस ऑप्शन में दिख रहा है? जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, एफ बराबर आर बाई टू। धीरे से टिक कर दीजिए। परावर्तन के नियम से निर्धारित होता है, परावर्तन के नियम से निर्धारित होता है कि आपतन कोण बराबर होता है किसके? परावर्तन कोण के। तो ऑप्शन नंबर ए में ही है आपतन कोण इज इक्वल टू परावर्तन कोण। धीरे से टिक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है 2017 में। प्रश्न है कि हवा में प्रकाश की चाल होती है, यहाँ पर ब्रैकेट में निर्वात भी दिया गया है, हवा में प्रकाश की चाल। इसका जो सही जवाब होगा वो है ऑप्शन नंबर ए, तीन गुणे दस का पावर आठ मीटर प्रति second. Option number A will be the correct answer. Next question है कि गोलीय दर्पण के परावर्तन पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास कहलाता है। जो गोलीय दर्पण का परावर्तक सतह होता है, मान लीजिए ये पॉलिश किया हुआ सतह है और ये परावर्तक सतह है, तो इसी का जो है ना वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास क्या कहलाता है? ये कहलाता है गोलीय दर्पण का द्वारक। तो option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि दंत विशेषज्ञ किस दर्पण का उपयोग मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए करता है? बहुत आसान सवाल है। सत्रह का क्या हो जाएगा? जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अवतल दर्पण। दंत विशेषज्ञ जो है ना डेंटिस्ट, वो दांत का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए अवतल दर्पण का ही यूज़ करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन है कि यदि किसी बिंब का प्रतिबिंब का आवर्धन ऋणात्मक है तो उस प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी? ऋणात्मक है अगर आवर्धन तो उस प्रतिबिंब की जो प्रकृति होगी वो वास्तविक एवं उल्टा होगी। ठीक है, मतलब जाहिर होगा अगर आवर्धन का मान माइनस में आता है, ऋणात्मक आता है, तो मतलब क्या? मतलब ये कि वस्तु वास्तविक है, वस्तु का जो इमेज है वो वास्तविक प्रतिबिंब है, यानी कि रियल इमेज है और उल्टा इमेज बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन उत्तल दर्पण की फोकस दूरी है जिसकी वक्रता त्रिज्या बत्तीस सेंटीमीटर है? वक्रता त्रिज्या दिया गया है बत्तीस centimetre, R is equal to बत्तीस सेंटीमीटर। तो क्या पूछा गया है? फोकस दूरी पूछा गया है। बहुत आसान है, एफ बराबर क्या होता है? आर बाई टू। तो आर कितना है? बत्तीस, तो बत्तीस बटा दो कर दीजिए, सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, डायरेक्ट आंसर दिख रहा है। जब बत्तीस को दो से भाग देंगे तो कितना आएगा? सोलह आएगा, तो प्लस सोलह इज़ द करेक्ट आंसर. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस है कि नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए बिंब की बिंब दूरी ली जाती है। नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए बिंब की बिंब दूरी ली जाती है, हमेशा ऋणात्मक होती है ना, क्योंकि हमेशा हम वस्तु को बाएं तरफ रखते हैं, तो ध्रुव से हम लोग हमेशा बाएं तरफ जाएंगे तो बिंब की दूरी जो यानी कि वस्तु की जो दूरी होगी वो हमेशा ऋणात्मक होगी। तो बीस का option number B will be the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए ये भी क्वेश्चन 2019 में पूछा गया है कि निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है? फोकस दूरी धनात्मक, तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है। कौन सा दर्पण आमतौर पर वाहनों में पीछे देखने के दर्पण के रूप में यूज़ किया जाता है? ये भी आसान सवाल है। साइड मिरर के रूप में बोलिए या फिर पीछे देखने के दर्पण के रूप में बोलिए, बात एक ही है। तो बाईस का ऑप्शन नंबर बी उत्तल दर्पण, ठीक है। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि दर्पण के सामने किसी भी दूरी पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब सीधा प्रतीत होता है तो वह दर्पण है। किसी भी दूरी पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब सीधा प्रतीत होता है तो वह दर्पण कौन सा होगा? वो दर्पण होगा केवल उत्तल दर्पण, क्योंकि केवल उत्तल दर्पण में ही वस्तु का जो इमेज बनता है प्रतिबिंब वो सीधा बनता है। किस कार का, किसी कार का, किसी कार का अग्रदीप में प्रयुक्त दर्पण निम्नलिखित में से कौन होता है? तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए 2020 में पूछा गया है। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अवतल दर्पण। देखिए अग्रद्वीप, अग्रदीप में पूछा है, यानी कि हेडलाइट में जो जिस दर्पण का यूज़ किया जाता है वो क्या है? अवतल दर्पण। वाहनों के हेडलाइट में अवतल दर्पण और साइड मिरर के रूप में, यानी कि पीछे देखने के लिए जिस दर्पण का यूज़ किया जाता है वो है उत्तल दर्पण। लेकिन हेडलाइट में या फिर टॉर्च में कौन सा दर्पण का यूज़ होता है? तो अवतल दर्पण का यूज़ होता है, ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, 25 नंबर सवाल है कि प्रकाश की किरणें गमन करती हैं, हमेशा सीधी रेखा में गमन करती हैं, तो 25 का option number A is the correct answer, सीधी रेखा में। दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण उपयुक्त होता है? ये बहुत ही <laughs> देखिए कितना बार पूछा गया है, 2011 में पूछा गया है, 2015 में पूछा गया है, 16 में पूछा गया है, 17 में पूछा गया है, 21 में पूछा गया है। आप लोगों के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। दाढ़ी बनाने में कौन से दर्पण का प्रयुक्त होता है, कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? तो इसका जो सही जवाब होगा क्वेश्चन नंबर 26 का वो होगा ऑप्शन नंबर सी, अवतल दर्पण। ठीक है, समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। समतल दर्पण की फोकस दूरी बहुत आसान सवाल है, अनंत, याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है, 2021 में ये पूछा गया सवाल है। क्वेश्चन नंबर 28 है कि अवतल दर्पण के सामने वस्तु को कहाँ रखा जाए ताकि प्रतिबिंब उल्टा, वास्तविक और समान आकार का बने। देखिए ये इंपॉर्टेंट सवाल है क्योंकि कहीं पर भी वस्तु की स्थिति रख, या तो पूछेगा कि वस्तु को कहाँ रखा जाए तो प्रतिबिंब यहाँ यहाँ बने और इस तरह बने, या फिर इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ देगा कि प्रतिबिंब ऐसा ऐसा बना है तो बताइए वस्तु कहाँ रखा है। ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन पूछता है। लेकिन इसको याद रखने का ट्रिक मैं आप लोगों को कल वाले वीडियो में ही बता चुकी हूँ, इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि फिजिक्स का जो mahamarathon का क्लास है कल का, वो ज़रूर देख लीजिएगा। उसमें बता दी हूँ ट्रिक कि अवतल दर्पण में कहाँ कहाँ स्थिति रह-, रखी जाएगी, ठीक है, कि उसका प्रतिबिंब कहाँ कहाँ बनेगा, इसका ट्रिक मैं वहाँ पर बता दिया जा चुका है। ठीक है, तो उसको ज़रूर देख लेंगे, आसानी से आप लोग बता सकते हैं कि प्रतिबिंब उल्टा, वास्तविक और समान आकार का बन रहा है तो वस्तु को कहाँ रखा गया है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, वक्रता केंद्र पर। ठीक है ना, प्रतिबिंब उल्टा, वास्तविक और समान आकार का बन रहा है तो वस्तु क्या है, वक्रता केंद्र पर है। और 29 नंबर क्वेश्चन है कि उत्तल दर्पण से बना काल्पनिक प्रतिबिंब होता है। उत्तल दर्पण से जो काल्पनिक प्रतिबिंब होता है उसकी प्रकृति बतानी है, तो इसका सही जवाब होगा सीधा एवं आवर्धित। ठीक है ना, सीधा और आवर्धित यानी कि वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है ना, तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, एक गोलीय दर्पण की फोकस दूरी प्लस बीस सेंटीमीटर है, तो वह गोलीय दर्पण कौन सा है? फोकस दूरी एफ बराबर कितना दिया गया है? प्लस बीस सेंटीमीटर। तो बताइए किसकी फोकस दूरी धनात्मक होती है? आप लोग जानते हैं केवल एक ही दर्पण है जिसकी फोकस दूरी क्या होती है? धनात्मक होती है, और वो दर्पण है उत्तल दर्पण। जी हाँ, option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो ऋणात्मक होती है, माइनस में। किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी और उसकी वक्रता त्रिज्या आर है, फोकस दूरी एफ और उसकी वक्रता त्रिज्या आर है, तो निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है? तो एफ बराबर आर बाई टू नहीं दिख रहा है, इसका सही जवाब क्या होगा? एफ बराबर आर बाई टू तो कहीं दिख ही नहीं रहा है। तो देखिए यहाँ पर नहीं दिख रहा है ना, तो आप एफ बराबर आर बाई टू एक बार लिख दीजिए और एक बार ज़रा टू को इधर भेजिए, मल्टीपल आप यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, टू जो है ना यहाँ पर टू को एफ से गुणा कीजिए, two F is equal to R हो जाएगा ना, यानी कि आर बराबर टू एफ। अब देखिए किसमें दिख रहा है आर बराबर टू एफ, तो आर बराबर two F option number B में दिख रहा है, तो इसको धीरे से टिक कर दीजिए। देखिए इस तरह से भी क्वेश्चन घुमाकर पूछा जा सकता है, ये नहीं पूछेगा, ये ऑप्शन में नहीं देगा कि ए बराबर आर बाई टू, अगर ए बराबर आर बाई टू दे देगा तो आप लोग आसानी से टिक कर देंगे, तो इसी को थोड़ा घुमा कर दे देता है, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए एफ इंटू टू तो टू एफ हो जाएगा और बराबर आर हो जाएगा, ठीक है, तो आर बराबर टू एफ यहाँ पर दिया है ना, तो इस तरह से भी क्वेश्चन घुमाकर पूछा जा सकता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि दर्पण सूत्र है, ये पूछा गया है 2020 में, 2021 में। दर्पण सूत्र क्या है? One by V plus one by U is equal to one by F. कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? तो ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है, धीरे से ठीक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। एक ही बार लाइक किया जाता है और हज़ारों बार लाखों बार जितना चाहे आप लोग शेयर कर दे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लाइक एक बार करें। चैनल पर नए नए आए हुए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। मज़ा आ रहा है ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में और आप लोगों का एक तरह से रिवीजन हो रहा है, ज़बरदस्त रिवीजन, तो लाइक तो बनता है, लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके करें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए फिर से यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट हो रहा है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा डी, डायोप्टर, ठीक है। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक बहुत ही आसान है, डायोप्टर, और इसी को मीटर इनवर्स इस तरह से भी दे सकता है, या तो ऑप्शन में इस तरह से देगा, नहीं तो डायोप्टर देगा, तो ये दोनों चीज़ याद रखना है, ठीक। दूसरा सवाल है कि लेंस की क्षमता P बराबर होता है, P बराबर क्या होता है? लेंस की क्षमता P बराबर एक बट्टा एफ होता है ना। देखिए वन बाई एफ किस ऑप्शन में दिख रहा है? ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है, P बराबर वन बाई एफ, ठीक है। Next question, question number three है कि स्नेल के नियम अनुसार होता है, स्नेल के नियमानुसार होता है, क्या होता है?
Mu is equal to sine I upon sine R, ठीक है, यानी कि आप लोग प्रकाश के अपवर्तन का भी दूसरा नियम पढ़े होंगे, साइन आई बटा sine R is equal to एक स्थिरांक आ रहा था और उसी को हम लोग क्या बोल रहे थे, अपवर्तनांक कह रहे थे, ठीक है, और अपवर्तनांक को ही म्यू से सूचित किया जाता है। तो म्यू बराबर क्या हो गया, साइन आई बटा साइन are, तो उसी चीज़ को यहाँ पर लिख दिया गया है और इसी को हम लोग स्नेल का नियम भी कहते हैं। तो स्नेल का नियम क्या है, mu is equal to mu बराबर साइन आई बटा साइन are, ठीक। उसी तरह चौथा सवाल है कि लेंस की क्षमता व्यक्त की जाती है फोकस दूरी के व्युत्क्रम से, पी बराबर लेंस की क्षमता वन बाई एफ, यानी कि ये जो लेंस की क्षमता है ये फोकस दूरी की क्या है, व्युत्क्रम है, यानी कि एक बट्टा एफ है, फोकस दूरी का उल्टा है लेंस की क्षमता। तो इसी चीज़ को यहाँ पर शब्दों में लिख दिया गया है फोकस दूरी के व्युत्क्रम द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि सूर्यास्त के समय क्षितिज के नीचे चले जाने पर भी सूर्य कुछ समय तक दिखाई देता है, इसका कारण है प्रकाश का क्या, अपवर्तन की पूर्ण आंतरिक परावर्तन की प्रकीर्णन की वर्ण विक्षेपण। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रकाश का अपवर्तन के कारण ही सूर्यास्त या फिर सूर्योदय के समय प्रकाश जो है ना दो मिनट हमें एक्स्ट्रा दिखाई देता है, ठीक है, यानी कि कुछ समय तक हमें एक्स्ट्रा दिखाई दे देता है। अगला क्वेश्चन है कि आभासी प्रतिबिंब का निर्माण होता है। आभासी प्रतिबिंब का निर्माण अब यहाँ पर लेंस में आप लोगों को बताना है, दर्पण दर्पण की बात नहीं की जा रही है, लेंस की बात की जा रही है। ऑप्शन ए में है केवल उत्तल लेंस में, बी में है केवल अवतल लेंस में, सी में है दोनों लेंस में और डी में है किसी लेंस में नहीं। सही जवाब सिक्स का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दोनों लेंस में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन कि पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम मालूम पड़ने का कारण है। ऑप्शन ए में प्रकाश का परावर्तन होता है, बी में प्रकाश का अपवर्तन होता है, सी में प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है और डी में इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही जवाब होगा, खैर आप लोग जानते ही हैं, ए तो होगा नहीं प्रकाश का परावर्तन, सी भी नहीं होगा और डी तो खैर हो ही नहीं सकता है। तो option number B is the correct answer, प्रकाश का अपवर्तन। जब एक प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तब अपवर्तन होता है। ऑप्शन ए में है प्रकाश के चाल में परिवर्तन के कारण, बी में है प्रकाश की चाल में परिवर्तन नहीं होने के कारण और सी में है प्रकाश के रंग में परिवर्तन होने के कारण, डी में है इनमें से कोई नहीं। सही जवाब जो होगा इसका वो होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रकाश की चाल में परिवर्तन होने के कारण ही जो है ना प्रकाश का अपवर्तन होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में किरण जाएगी तो फिर उसके चाल में परिवर्तन तो होगा और इसी वजह से अपवर्तन देखने को मिलता है, वो अपने रास्ते से भटक जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि किसी उत्तल लेंस के सापेक्ष कोई वस्तु यानी कि बिंब किस स्थिति पर रखी जाए कि उसका वास्तविक उल्टा तथा बराबर आकार का प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सके। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी, फोकस दूरी के दुगुनी दूरी पर। उत्तल लेंस में जब वस्तु फोकस एवं लेंस के बीच रखी जाती है तब प्रतिबिंब बनता है, तब प्रतिबिंब बनता है काल्पनिक और सीधा।
Option number A. Question number eleven है कि किस किस, किस लेंस द्वारा केवल काल्पनिक यानी कि आभासी प्रतिबिंब बनता है, केवल काल्पनिक प्रतिबिंब यानी कि वर्चुअल इमेज, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, अवतल लेंस द्वारा। ठीक, बारह नंबर प्रश्न है कि 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले लेंस की क्षमता होगी। 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी, फोकस दूरी कितना दिया गया है, 20 सेंटीमीटर, और बताया नहीं गया है कौन सा लेंस है, मतलब कि यहाँ पर डायरेक्ट बोल दिया है 20 सेंटीमीटर यानी कि प्लस 20 आप लोग को लेना है, तो प्लस 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले लेंस की क्षमता पी क्या होगी, प्लस फाइव डायोप्टर, क्योंकि पी बराबर वन बाई एफ करेंगे, वन बाई एफ, एफ तो दिया है प्लस बीस सेंटीमीटर, ध्यान दे ये सेंटीमीटर में दिया गया है, और जब आप लोग मीटर में बदलेंगे तो सौ ऊपर चलेगा यानी कि सौ बट्टा बीस हो जाएगा, ठीक है, और जब काटेंगे तो पाँच आएगा, तो पाँच dioptre plus five dioptre is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि किसी बिंब का वास्तविक तथा समान आकार का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखेंगे। बहुत हलवा क्वेश्चन है, देखिए इंपॉर्टेंट भी है, 2012 में पूछा गया सवाल है, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता। 2012 का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी, और इसका जो सही जवाब है वो होगा ऑप्शन नंबर बी, मिट्टी बना, मिट्टी जो है ना, इस पदार्थ का यूज़ हम लोग लेंस बनाने के लिए नहीं कर सकते हैं। एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी, एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता वन डायोप्टर ही होगी। एक उत्तल लेंस होता है किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा। उत्तल लेंस क्या होता है, किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा होता है, बीच में मोटा और किनारों किनारों में पतला, वही बात है यहाँ पर आंसर में बता देना है। किस लेंस के द्वारा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, 2016 में पूछा गया सवाल है। तो जिस लेंस द्वारा सिर्फ काल्पनिक यानी कि वर्चुअल इमेज बनता है उस लेंस का नाम है अवतल। किसी शब्दकोश में दिए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप कौन सा लेंस पसंद करेंगे, ये 2018 में पूछा गया सवाल है। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पाँच सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहलाता है? तो जो लेंस अपसारी लेंस कहलाता है उस लेंस का नाम आप लोगों को याद रखना है अवतल लेंस। अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं और उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। ठीक, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो दो बार पूछा गया है, 2018 में भी और 2020 में भी। बीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है? जिस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है उस लेंस का नाम क्या होगा? देखिए ऑप्शन ए में है अवतल लेंस, बी में उत्तल लेंस, सी में समतल अवतल लेंस और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी उत्तल लेंस। किसी लेंस की क्षमता माइनस टू डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी क्या होगी? माइनस टू डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी क्या होगी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, माइनस का ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो सबसे अधिक ऑप्शन ए में है वायु, बी में है बर्फ, सी में है कांच और डी में है हीरा। तो जिसका सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक होगा, डायरेक्ट दिख जा रहा है बारह का ऑप्शन, बाईस का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी, हीरा। लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन की एसआई मात्रक क्या है? आवर्धन का एसआई मात्रक आप लोगों को बताना है और देखिए कितना बार ये सवाल पूछा गया है। सही जवाब क्या होगा? तेईस का ऑप्शन नंबर डी, मात्रक विहीन। लेंस की जो आवर्धन होता है, आवर्धन का ऐसा ही मात्रक होता ही नहीं है, मात्रक विहीन होता है। Next question, question number twenty four कि प्रकाश की चाल विभिन्न माध्यमों में, प्रकाश की चाल जो है वो विभिन्न माध्यमों में भिन्न भिन्न होती है ना, कि समान होती है? जी हाँ, तो भिन्न भिन्न होती है, यानी कि अलग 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 माध्यम में प्रकाश की चाल अलग अलग होगी। ठीक है, पानी में अलग, हवा में अलग, निर्वात में अलग। वायु में प्रकाश की चाल निर्वात की अपेक्षा होती है। वायु में प्रकाश की चाल निर्वात की अपेक्षा ज़्यादा होगी कि कम होगी कि समान होगी कि इनमें से कोई नहीं? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, कम होगी। वायु की अपेक्षा, वायु में प्रकाश की चाल निर्वात की अपेक्षा, निर्वात की अपेक्षा क्या होगी? कम होगी। लेंस की मुख्य फोकस की संख्या होती है, लेंस में मुख्य फोकस की संख्या दो होती है। अगला सवाल है कि अवतल लेंस का आवर्धन m बराबर होता है, m बराबर लेंस का पूछा गया है, m बराबर वी बटा यू. <laughs> जी हाँ, ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर है वी बटा यू. निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? तो वो मिट्टी है। देखिए मिट्टी तो इसमें है नहीं, तो अट्ठाईस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, पीतल। पीतल का हम लोग यूज कर ही नहीं सकते हैं लेंस बनाने के लिए। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में कौन संख्या प्रकाश के अपवर्तन के लिए सही है? तो इसका सही जवाब होगा हम प्रकाश के अपवर्तन के नियम के लिए। अच्छा, यहाँ पर इनडायरेक्टली आपसे पूछा जा रहा है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं, बस पूछने का तरीका यहाँ पर जो है टफ बना दिया गया है। पूछने का जो तरीका है वो <laughs> दूसरे तरह से पूछा गया है कि निम्नलिखित में कौन संख्या प्रकाश के अपवर्तन के नियम के लिए सही है। तो इसका जो सही जवाब होगा ट्वेंटी नाइन का वो होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रकाश के अपवर्तन के भी दो नियम हैं। तो ये संख्या क्या बता रही है? प्रकाश के अपवर्तन का नियम बता रही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन तीस नंबर सवाल है कि किसी माध्यम के अपवर्तनांक म्यू का मान होता है साइन आई बटा sine R, mu is equal to क्या होता है? साइन आई बटा साइन आर. तो B, option number B will be the correct answer.
ये देखिए बीच में रिमाइंडर के तौर पर भी लगा दिया गया है। अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो फटाफट लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। ये बीच में रिमाइंडर के तौर पर लगा दिया गया है ताकि आप लोग भूल गए हैं लाइक शेयर करना तो आप लोग को याद आ जाए। फटाफट लाइक शेयर करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें और सभी लोग इस जर्नी में जुड़ जाएँ और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट कर पाएँ। ठीक है, देखिए सबसे पहला सवाल, अब ये मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार चैप्टर का ये क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है और सबसे पहला ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा रहता है। एक प्रिज्म आप लोग जानते हैं पांच सतहों से घिरा रहता है, तीन आयताकार और दो त्रिभुजकार, पाँच हो गया ना, तो पांच सतहों से घिरा होता है। वह वर्णपट जिस पर प्राप्त सभी रंग स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ते हैं क्या कहलाता है? वो शुद्ध वर्णपट कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए, दो का क्या हो जाएगा? A is the correct answer. जिस वर्णपट पर सभी रंग, सातों रंग साफ साफ दिखाई देते हैं तो उस रंग, उस वर्णपट को क्या कहते हैं? शुद्ध वर्णपट। खतरे के निशान के रूप में किस रंग का प्रयोग किया जाता है? तो लाल। ये तो बहुत आसान है, लाल किसको नहीं याद है, क्योंकि लाल का तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होता है। इंद्रधनुष का भीतरी हिस्सा किस रंग का होता है? भीतरी हिस्सा यानी कि अंदर वाला हिस्सा। सही जवाब क्या होगा? फोर का ऑप्शन नंबर बी, बैंगनी। सबसे भीतरी वाला हिस्सा आप लोगों को बताना है तो बैंगनी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि आइरिस के पीछे वाली परत को क्या कहते हैं? आइरिस के पीछे वाली परत को कहा जाता है सिलियरी पेंस, सिलियरी पेशिया, यानी कि सिलियरी मांसपेशिया या फिर सिलियरी मसल्स बोलिए, बात एक ही है, या सिर्फ या फिर सिलियरी मांसपेशिया या फिर पक्ष्माभी पेशिया, ये सब इसी का नाम है। ठीक है, तो आइरिस के पीछे वाले परत को हम लोग कहते हैं क्या? सिलियरी पेशिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामान्य आँख के लिए उसकी समंजन क्षमता कितना होता है? तो सामान्य आँख के लिए जो समंजन क्षमता होगा सिक्स का, वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ, फोर डायोप्टर। मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं वह है, वह क्या है? वह है दृष्टिपटल। दृष्टिपटल यानी कि जो रेटिना होता है उसी पर तो प्रतिबिंब बनता है ना, तो ऑप्शन नंबर डी। प्रकाश के किस वर्ण यानी कि रंग के लिए तरंगदैर्ध्य अधिकतम होता है? तो जिस रंग का तरंगदैर्ध्य ज़्यादा होता है वह रंग कौन सा है? लाल है, और इसी वजह से इसको खतरे के संकेत के रूप में यूज़ किया जाता है। निकट दृष्टि दोष का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? तो अगर निकट दृष्टि दोष का उपचार करना हो तो हम लोग अपने चश्मे में लगाएंगे कौन सा लेंस? तो जी हाँ, अपसारी लेंस लगाएंगे, it means अवतल लेंस लगाएंगे। अगर दूरदृष्टि का उपचार करना होगा तो हम लोग लगाएंगे उत्तल लेंस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस कि दूरदृष्टि दोष का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? तो दूरदृष्टि दोष का उपचार उस लेंस से किया जाता है जो कि बीच में मोटा हो, ठीक है। और जो लेंस बीच में मोटा होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? उसको कहते हैं हम लोग उत्तल लेंस, और उत्तल लेंस का ही नाम है अभिसारी लेंस। तो option number A will be the correct answer. सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर है। देखिए 25 सेंटीमीटर ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, धीरे से टिक करना है। देखिए पूछा हुआ सवाल है, सारा इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि एक एंगस्ट्रॉम का मान क्या होता है? एक एंगस्ट्रॉम का मान जो होता है वो होगा दस का पावर माइनस दस मीटर, ऑप्शन नंबर ए। जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में होता है कौन सा दोष होता है? बताइए, बहुत आसान है। जिसकी नज़दीकी खराब हो, यानी कि निकट की वस्तु वो साफ साफ नहीं दिखाई दे, फिर भी उसके अंदर दोष है, ठीक है। यानी कि निकट की वस्तु वो साफ साफ नहीं देख पा रहा है, यानी कि उसके अंदर क्या है? दोष है। तो उसमें कौन सा दोष है? उसमें है दूरदृष्टि दोष। तो तेरह का option number A is the correct answer. दूरदृष्टि दोष में तो दूर का चीज़ साफ साफ दिखाई देता है, लेकिन नज़दीकी खराब हो जाती है, निकट की वस्तु साफ साफ नहीं देख पाता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है? तो स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए यूज़ किया जाता है प्रिज्म का। बेशक प्रिज्म नहीं रहेगा तो प्रकाश का वर्ण विक्षेपण ही नहीं होगा, यानी कि सात रंगों में बटेगा ही नहीं, तो हम लोग स्पेक्ट्रम कैसे प्राप्त करेंगे? तो इसी वजह से प्रिज्म जो है सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? तो हम लोग के आँख में, इंसान के नेत्र में जो लेंस पाया जाता है उस लेंस, वो कौन सा लेंस है? नेत्र लेंस है उत्तल लेंस। ठीक है, मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है, मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब है वह है, यानी कि किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब इमेज बनता है, तो वो है दृष्टि पटल। किस दृष्टि दोष के अवतल और उत्तल दोनों लेंस से बने द्विफोकसी लेंस द्वारा संशोधित संशोधित किया जाता है? किस दृष्टि दोष को अवतल तथा उत्तल दोनों लेंस से बने द्विफोकसी लेंस, द्विफोकसी लेंस का यूज़ किया जाता है किस दोष को संशोधित करने के लिए? तो वो ज़रा दूरदर्शिता, तो सत्रह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ज़रा दूरदर्शिता जब हो जाती है तो इस दोष को दूर करने के लिए हम लोग दोनों अवतल और उत्तल लेंस, दोनों लेंस यानी कि दोनों को मिलाकर क्या बन जाता है, द्विफोकसी लेंस का यूज़ होता है चश्मे में। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन होता है, कहाँ अपवर्तन होता है? तो वो होगा कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि पुतली के साइज को कौन नियंत्रित करता है। सबसे पहली बात ये तो क्वेश्चन ही गलत है, क्योंकि क्वेश्चन इस तरह से होना चाहिए कि प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है। आप लोग बताइए पुतली के साइज को कौन नियंत्रित करता है? प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है परितारिका, और जो प्रकाश को लेंस पर भेजता है वो होता है पुतली। ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा ये क्वेश्चन गलत है, लेकिन फिर भी इस हिसाब से अगर देखा जाए तो इसका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए और बी ही होगा परितारिका। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर भी इस क्वेश्चन को स्किप करते हुए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ बढ़ते हैं। किस वर्ण यानी कि रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे बड़ा होता है? देखिए बड़ा ज़्यादा होगा, सबसे ज़्यादा होता है। किस रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होता है या फिर सबसे ज़्यादा होता है? तो उस रंग, वो रंग कौन सा है आप लोग खैर जानते ही हैं, लाल रंग, और इसी वजह से इसको खतरे के संकेत के रूप में यूज़ किया जाता है। किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? आकाश वो काला ही दिखाई देगा ना, तो इक्कीस का option number A is the correct answer. नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है? तो इसका सही जवाब बाईस का ऑप्शन नंबर ए, कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, 2020 में पूछा गया क्वेश्चन कि निकट दृष्टि दोष को निम्नलिखित में से किन किस लेंस द्वारा हटाया जाता है यानी कि उपचार किया जाता है? तो वो है कौन? अवतल लेंस। निकट दृष्टि दोष के उपचार के लिए किस लेंस का यूज़? तो अवतल लेंस। निम्नलिखित में से कौन नेत्र का रंगीन भाग होता है? नेत्र का रंगीन भाग, तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, परितारिका। ठीक है, ये क्योंकि ये तीन कलर का हो सकता है, या तो ब्लैक या फिर ब्लू या फिर ब्राउन। ठीक है, वायुमंडल में प्रकाश के किस वर्ण का प्रकीर्णन अधिक होता है? किस रंग का प्रकीर्णन अधिक होता है? वायुमंडल में पूछा गया है, तो 25 का ऑप्शन नंबर बी, नीले रंग का। और इसी वजह से हमें आकाश नीला दिखाई देता है, आसमान नीला दिखाई देता है। निकट दृष्टि दोष को निम्नलिखित में से किस लेंस के द्वारा हटाया जाता है? वो अवतल लेंस, ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चन बार बार पूछा है, मतलब कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, श्वेत प्रकाश वर्ण क्रम में किस रंग की किरण का विचलन अधिक होता है? जो वर्ण क्रम होता है श्वेत प्रकाश का, विबग्योर आप लोग जानते भी होंगे, ट्रिक क्या है? विबग्योर। ठीक है, VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। ठीक है, ये सातों कलर का नाम है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि किस इन सातों रंग में किस किस रंग की किरण का विचलन अधिक होता है? तो आप लोग जानते हैं जिसका सबसे अधिक विचलन होता है वो क्या है? ऑप्शन नंबर <laughs> डी, यानी कि बैंगनी रंग। ये सबसे अधिक विचलन वॉयलेट यानी कि बैंगनी कलर का होता है। तारे के टिमटिमाने का कारण है, तारे के टिमटिमाने का जो कारण है वो है वायुमंडलीय अपवर्तन। ठीक है, आप लोग कुल परावर्तन मत लगा दीजिएगा या फिर कुल अपवर्तन नहीं लगा दीजिएगा, वायुमंडलीय अपवर्तन होता है, क्योंकि वायुमंडल वायुमंडल के हवाओं के कारण ही अपवर्तन होता है तारों के प्रकाश का, और इस वजह से हमें तारा टिमटिमाता हुआ नजर आता है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि मानव नेत्र के लिए दृष्टि का स्थायित्व होता है, दृष्टि का स्थायित्व, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, एक बटा सोलह सेकेंड। ठीक है, तीस नंबर सवाल है कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब आँख के जिस भाग पर बनता है वो क्या है, वो रेटिना है ना, तो option number B is the correct answer. अब देखिए यहाँ तक तो मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार कंप्लीट हो गया। अब कौन से चैप्टर का ऑब्जेक्टिव स्टार्ट होगा, तो विद्युत धारा यानी कि इलेक्ट्रिसिटी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट होगा। तो क्या आप सभी लोग एक्साइटेड है, रेडी है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं बहुत जल्द, मतलब कि सारा अब हम लोग आज के इस एक वीडियो में सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, जिसमें सभी तरह का ऑब्जेक्टिव है। आप लोगों के प्रीवियस ईयर में पूछे गए जो ऑब्जेक्टिव है, जैसा कि मैं आप लोगों को दिखाई दे रही हूँ कौन कौन से क्वेश्चन आप लोगों के पिछले साल में किस किस तरह से पूछे गए हैं और जो आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है, सभी तरह के हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट कर रहे हैं। तो आप लोगों को बीच में वीडियो को छोड़कर भागना नहीं है, अंत तक देखना है और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप लोगों को कमांड कर लेना है। तो चलिए, अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो बीच में आप लोग फटाफट वीडियो को लाइक शेयर करके ये आप लोग मोटिवेशन बढ़ा दीजिए कि हाँ हम बिल्कुल तैयार है इस सफ़र में जुड़ने के लिए और अंत तक जुड़ेंगे और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड करेंगे। तो फटाफट वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें अभी तक लाइक शेयर नहीं किए हैं तो। स्टार्ट हो रहा है विद्युत धारा नाम के चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सबसे पहला सवाल है कि विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक क्या है। बहुत ही अच्छा सवाल, बताइए विद्युत धारा के प्रबलता का एसआई मात्रक क्या होगा। <laughs> बहुत आसान सवाल है। ऑप्शन ए में है एम्पियर, बी में है क्या वोल्ट, सी में है ओम और डी में है जूल। इसका सही जवाब मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, option number A is the correct answer, ampere. दूसरा सवाल है कि विद्युत वाहक बल का एसआई मात्रक, विद्युत वाहक बल का एसआई मात्रक होता है वोल्ट। विभवांतर का एसआई मात्रक, तो विभवांतर का भी एसआई मात्रक होता है वोल्ट। ओम के नियम का सूत्र है, तो ओम के जो नियम का सूत्र है ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया आप लोग के एग्जाम में। सही जवाब होगा option number C, V is equal to I R. V बटा I is equal to R बोलिए या फिर वी इसी को क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो V बराबर I R हो जाएगा। तो V बराबर I R बोलिए, फिर V बटा I is equal to R बोलिए, ये क्या है, ओम के नियम का सूत्र है। तो option number C is the correct answer. अगला सवाल है पाँच नंबर कि मानव शरीर का प्रतिरोध होता है, मानव शरीर का कितना प्रतिरोध होता है ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है दस हज़ार ओम, बी में है तीन सौ ओम, सी में है तीन लाख ओम और डी में है तीस हज़ार ओम। सही जवाब होगा फाइव का ऑप्शन नंबर डी तीस हज़ार ओम। अगला प्रश्न है कि वोल्ट बटा एम्पियर प्रदर्शित करता है, ओम को प्रदर्शित करता है। और सात नंबर क्वेश्चन है कि किसी परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को उष्मा में बदल देता है कहा जाता है, वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को उष्मा में बदल देता है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी प्रतिरोध होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है कि सौ वाट और दो सौ बीस वोल्ट के विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध क्या होगा, तो उसका प्रतिरोध होगा चार सौ चौरासी ओम। ठीक है ना, प्रतिरोध बताना है आप लोगों को। तो सूत्र से भी जो प्रतिरोध का सूत्र होता है उस हिसाब से भी आप लोग बता सकते हैं निकाल कर, लेकिन डायरेक्ट मैं आप लोगों को आंसर ही बता दे रही हूँ। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि किसी विद्युत बल्ब पर दो सौ बीस वोल्ट तथा 100 वाट अंकित है, जब इसे दस, एक सौ दस वोल्ट पर प्रचालित करते हैं तब इसके द्वारा उपभुक्त शक्ति कितनी होती है। 2013 में पूछा गया सवाल और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 25 वाट। क्वेश्चन नंबर 10 है कि 100 वाट का विद्युत बल्ब 250 वोल्ट के विद्युत मेन से जुड़ा हुआ है या फिर जोड़ा जाता है, बल्ब से प्रवाहित धारा का मान क्या होगा, आई का मान बताना है। ठीक है, देखिए जितना भी इस चैप्टर में इलेक्ट्रिसिटी विद्युत धारा के नाम के चैप्टर जो है, इलेक्ट्रिसिटी नाम के इस चैप्टर में जितना भी ये सूत्र है ना, फार्मूला, उसको याद कर लीजिएगा। फार्मूला अगर आप लोग को याद रहेगा तभी आप लोग का इस तरह का ऑब्जेक्टिव में जो न्यूमेरिकल पूछ देता है ना तो आप लोग बता पाएंगे। ठीक है ना, तो विद्युत धारा नाम के इस चैप्टर का जितना भी फार्मूला है सूत्र, आप लोग उसको याद कर लीजिएगा ताकि इस तरह से जो न्यूमेरिकल पूछा गया है इसका आंसर आप लोग सही सही बता सकें। तो इसका मैं डायरेक्ट आंसर ही बता दे रही हूँ, दस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर एम्पियर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि किसी चालक के छोरों के बीच विभवांतर वी तथा प्रतिरोध आर एवं प्रवाहित धारा आई के बीच संबंध है। तो आप लोग जानते हैं इसका सही जवाब क्या होगा, आर बराबर वी बटा आई। ठीक है, या फिर वी बटा आई बराबर आर, इस तरह से भी हो सकता है। किसी चालक के प्रतिरोधकता का मात्रक होता है, प्रतिरोधकता का मात्रक भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। इसका जो सही जवाब होगा बारह का वो होगा option number B is the correct answer, ohm metre. प्रतिरोधकता का ऐसा मात्रक ओम मीटर। एक विद्युत हीटर की कुंडली जिसका प्रतिरोध पचपन ओम है, दो सौ बीस वोल्ट के स्रोत से जो धार जो विद्युत धारा लेगी उसका मान क्या होगा, यानी कि एक विद्युत हीटर की कुंडली जिसका प्रतिरोध कितना है पचास ओम, सॉरी पचपन ओम, और 220 वोल्ट के स्रोत से जो विद्युत धारा लेगी उसका मान, यानी कि विद्युत धारा आई का मान आप लोग को बताना है। और यहाँ पर आप लोग को आर दिया गया है और वी दिया गया है, तो यही सूत्र का यूज करना है और आप लोगों को आंसर निकालना है। ये न्यूमेरिकल है तो आप लोग खुद बनाएंगे तो आंसर आ जाएगा, डायरेक्ट मैं आप लोगों को आंसर ही बता दे रही हूँ। तेरह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा चार एम्पियर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि किसी बल्ब से एक मिनट में एक सौ बीस कूलाम्ब आवेश प्रवाहित हो रहा है तो विद्युत धारा का मान है। इसको भी आप लोग फार्मूला से ही बनाएंगे, सूत्र है, सूत्र से बनाएंगे, आराम से आप लोग बना सकते हैं। और इसका डायरेक्ट मैं आंसर ही बता रहे, दे रही हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी दो एम्पियर। किसी बल्ब से दो सौ बीस वोल्ट पर दो एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो फिलामेंट का प्रतिरोध होगा। अब यहाँ पर आप लोग को आर प्रतिरोध बताना है और इसका डायरेक्ट आंसर मैं आप लोग को बता रही हूँ ऑप्शन नंबर सी दो सौ बीस ओम। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक कौन नहीं जानता है, आप लोगों को भी पता होगा, वाट। विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक वाट। अब देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि कौन विद्युत का सर्वोत्तम सुचालक है, सबसे अच्छा सुचालक, सर्वोत्तम सुचालक, तो वो होगा सत्रह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एल्यूमिनियम। विभवांतर मापने वाले यंत्र को कहा जाता है, विभवांतर मापने वाले यंत्र को क्या मीटर कहते हैं या फिर वोल्ट मीटर कहते हैं या फिर गैल्वेनोमीटर कहते हैं या फिर डी लगा देंगे, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा इसका सही जवाब? इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number B volt meter. ठीक है, वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर से विभवांतर को मापा जाता है। एक वोल्ट कहलाता है, एक वोल्ट। देखिए इस तरह से भी क्वेश्चन, जैसा कि मैं आप लोग को कल वाले वीडियो में बताई भी थी, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है और पूछा हुआ भी है, देख सकते हैं आप लोग। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, एक जूल बटा कूलाम्ब बराबर एक वोल्ट। बीस नंबर क्वेश्चन है कि किलो वाट घंटा बराबर होता है, एक किलो वाट घंटा, यहाँ पर एक छूट गया है, एक किलो वाट घंटा बराबर होता है कितने यूनिट के, आप लोग बताएं। एक किलो वाट घंटा बराबर होता है एक हज़ार यूनिट के। Option number B will be the correct answer. इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि एक हॉर्स पावर यानी कि अश्वशक्ति बराबर होता है, हॉर्स पावर सात सौ छियालीस वाट का ना, देखिए ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है सात सौ छियालीस वाट, इक्कीस का ऑप्शन नंबर ए। भारत में उत्पादित प्रत्यावर्ती विद्युत धारा की आवृत्ति होती है, प्रत्यावर्ती विद्युत धारा की आवृत्ति हर्ट्ज, मैं आप लोगों को आवृत्ति का ऐसा ही मात्रक हर्ट्ज होता है और जो कि मैं आप लोगों को कल ही बताई थी। बाईस का क्या होगा ऑप्शन नंबर ए, जी हाँ पचास हर्ट्ज, दो सौ बीस वोल्ट विभवांतर और पचास हर्ट्ज की आवृत्ति। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि एक माइक्रो एम्पियर विद्युत धारा निम्नलिखित में कौन सी है? तो एक माइक्रो एम्पियर विद्युत धारा, माइक्रो एम्पियर, एक माइक्रो मतलब कि डायरेक्ट यहाँ पर क्वेश्चन घुमा कर पूछा गया है कि एक माइक्रो एम्पियर, एक माइक्रो एम्पियर का मान कितना होता है एम्पियर में, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब होगा तेईस का वो होगा ऑप्शन नंबर सी, दस का पावर माइनस सिक्स एम्पियर, मतलब एक माइक्रो एम्पियर बराबर होता है दस का पावर माइनस सिक्स एम्पियर। तो वही पूछा गया है कि एक माइक्रो एम्पियर विद्युत धारा निम्नलिखित में से कौन सी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि निम्न में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है? चौबीस का सही जवाब होगा option number A, I square R. विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या है? व्यापारिक मात्रक विद्युत ऊर्जा का, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यूनिट। प्रतिरोध का एसआई मात्रक, एसआई मात्रक नहीं सूत्र पूछा गया है। प्रतिरोध का सूत्र आर बराबर क्या होता है? आर बराबर वी बटा आई। देखिए कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, छब्बीस का ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, जी हाँ सी लगा दीजिए, छब्बीस का ऑप्शन नंबर सी हो गया। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? विद्युत का सबसे अच्छा चालक देखिए सत्ताईस का जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए चांदी। विद्युत बल्ब का फिलामेंट निम्न में निम्नलिखित में से किस धातु का बना होता है? विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है ना। अट्ठाईस का option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान होता है three point six into ten to the power minus three joule. Option number A, option number A नहीं होगा, एक मिनट रुक जाए।
सिक्स नहीं, three point six into ten to the power six joule, यहाँ पर सिक्स जूल, पावर में सिक्स रहेगा, ये नहीं होगा, ए नहीं होगा, बी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, पावर में सिक्स होना चाहिए, six joule. Option number D will be the correct answer. ये पूछा हुआ सवाल है 2021 का। तीस नंबर क्वेश्चन है कि किलो वाट घंट किलो वाट किलो वाट बट्टा घंटा एक इकाई है, तो तीस का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, विद्युत शक्ति की। विद्युत शक्ति की इकाई किलो वाट प्रति घंटा। इकतीस नंबर क्वेश्चन की विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी रहती है? विद्युत बल्ब में अक्रिय गैस भरी जाती है या फिर निष्क्रिय? अक्रिय कोई निष्क्रिय निष्क्रिय गैस बोलिए, बात एक ही है। Option number C is the correct answer. Thirty two number question है कि इलेक्ट् एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है उसका मान होता है माइनस का one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ठीक है, तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि चित्रानुसार अमीटर द्वारा पढ़ी गई धारा का मान क्या होगा? तो यहाँ पर धारा का मान इस परिपथ में देखिए, यहाँ पर प्रतिरोध दिया गया है, वोल्ट यानी कि विभवांतर दिया गया है और प्रतिरोध यहाँ पर दिया गया है। तो इस इस हिसाब से आप लोग को विद्युत धारा आई का मान निकालना है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number D, zero point five ampere. अब फटाफट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि एक ओम के चार बराबर प्रतिरोध चित्रानुसार जोड़े गए हैं, यानी कि चार प्रतिरोध है, पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, इस तरह मान ले। और ए तथा सी के बीच समतुल्य प्रतिरोध का मान क्या होगा? ए और सी के बीच समतुल्य प्रतिरोध का मान आप लोगों को बताना है। बहुत आसान है, ये दोनों एक दूसरे के श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, ये भी श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, इन दोनों को श्रेणी क्रम में जोड़कर और फिर ये एक दूसरे के समांतर क्रम हो जाएंगे। ठीक है, और उस हिसाब से आप लोगों को समतुल्य प्रतिरोध का मान निकाल देना है। तो देखिए यहाँ पर दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, यानी कि एक प्लस एक, ये हो गया दो ओम, ऊपर दो ओम और इधर भी दो ओम। ठीक है, तो एक बटा दो प्लस एक बटा दो, ये दोनों क्या है, समांतर क्रम में जुड़ गए ना। देखिए इन दोनों को जोड़ देंगे तो दो ओम हो जाएगा ना, यानी कि इस तरह दो ओम हो जाएगा, यहाँ पर लग जाएगा। फिर ये दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो इन दोनों को श्रेणी क्रम में जोड़कर एक ही ओम, एक ही प्रतिरोध लगा दीजिए दो ओम का। ठीक है, यहाँ पर दो ओम का प्रतिरोध लग गया। अब ये एक दूसरे के समांतर क्रम में हो गए तो एक बटा दो प्लस एक बटा दो, ये कर दीजिए दो बटा दो हो जाएगा एक ओम। तो इसका जो सही जवाब होगा थर्टी फोर का वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक ओम। ठीक है, वैसे अगर आप लोग ये पढ़े होंगे तो अभी मैं क्या क्या की आप लोगों को समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर आप लोग ये इस टॉपिक को नहीं पढ़े हैं प्रतिरोधों का संयोजन, तो फिर आप लोग जब पढ़ेंगे तब ये टॉपिक समझ में आया होगा। ठीक है, लेकिन इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि आप लोग इस टॉपिक को, हर एक टॉपिक को मैं आप लोगों को कल के मात्र एक वीडियो में कंप्लीट करा चुकी हूँ, ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है कि तीन प्रतिरोध निम्नांकित चित्र के अनुसार एक त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं के रूप में जुड़े हैं, ए और बी सिरों के मध्य तुल्य प्रतिरोध होगा। तो आप लोग देख सकते हैं ए और बी, ए और बी इन दोनों सिरों के बीच तुल्य प्रतिरोध पूछ रहा है। तो सबसे पहले तो इन दोनों को श्रेणी क्रम में जोड़ दीजिए और जितना भी आंसर आएगा उतना ओम का प्रतिरोध लगाकर दोनों को समांतर क्रम में जोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो इसका डायरेक्ट मैं आप लोगों को आंसर ही बता दे रही हूँ। थर्टी फाइव का option number C is the correct answer, बत्तीस ओम। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि चित्र में प्रदर्शित परिपथ में एमीटर ए का पाठ्यांक चार एम्पियर एवं वोल्ट मीटर का पाठ्यांक बीस वोल्ट है, तो प्रतिरोध का मान क्या होगा। यानी कि एमीटर बता रहा है कि विद्युत धारा का मान क्या है, चार एम्पियर है। वोल्ट मीटर बता रहा है कि विभवांतर का मान कितना है, बीस वोल्ट है। तो अब आप लोगों को प्रतिरोध का मान बताना है कि R is equal to what. तो आप लोग आसानी से बता सकते हैं, ये सूत्र पर बनेगा, आप लोग सूत्र से बना लीजिएगा। वैसे यहाँ पर मैं डायरेक्ट आंसर ही बता दे रही हूँ। थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर ए पाँच एम, पाँच ohm is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब विद्युत धारा इस चैप्टर का तो कंप्लीट हो गया, टोटल थर्टी सिक्स कम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट। अब स्टार्ट हो रहा है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव नाम का चैप्टर, इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो फटाफट बीच में रिमाइंडर के तौर पर ये लगा दिया गया है, लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके करें, लाइक बस एक बार करना है, शेयर जितना ज़्यादा हो सके बार बार शेयर करते रहें ताकि सभी लोग जुड़ जाएं। अब देखिए विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, इस चैप्टर का सबसे पहला ऑब्जेक्टिव प्रश्न, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। सही जवाब बता दीजिए क्या होगा। सवाल क्या है, सवाल है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या है। तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक आप लोगों को बताना है। सही जवाब क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक। ऑप्शन ए में न्यूटन प्रति metre ampere metre square, B में है न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर बी ही हो जाएगा, न्यूटन प्रति ampere metre is the correct answer. चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक, तो दो का ऑप्शन नंबर बी वेबर होता है, फ्लक्स का एसआई मात्रक weber is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। तीसरा क्वेश्चन है कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला उपकरण है, जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है, तो वो है विद्युत जनरेटर, यानी कि dynamo is the correct answer. विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने किया था, तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की खोज किया था फैराडे ने, माइकल फैराडे, आप लोगों को तो याद ही होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि घरेलू वायरिंग में तीन तार होते हैं, गर्म यानी कि जीवित, ठंडा यानी कि उदासीन और अर्थ यानी कि भूयोजित। इन तारों के रंग होते हैं, क्रमशः आप लोगों को बताना है। तो गर्म तार को लाल कलर से सूचित किया जाता है, तो देखिए ऑप्शन ए में लाल, ऑप्शन सी में क्या दिया है, पहले लाल दिया है, उसके बाद से काला, उसके बाद से हरा, तो option number C will be the correct answer, यही हो जाएगा सही आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में अंगूठा किसकी दिशा का संकेत करता है? तो बल की दिशा को संकेत करता है वाम हस्त। अंगूठा बल की दिशा को, कि बल किधर लग रहा है। घरेलू उपयोग के लिए विद्युत की आपूर्ति होती है 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज। देखिए किस ऑप्शन में दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है। धीरे से टिक कर देना है। 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की आवृत्ति हम लोग के घर में आती है, मतलब लाइन हम लोग के घर में जो विद्युत धारा आती है उसका विभवांतर 220 वोल्ट और आवृत्ति कितनी होती है, 50 हर्ट्ज। क्वेश्चन नंबर एट है कि एक वृत्ताकार कुंडली में धारा प्रवाहित की जा रही है, कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अधिकतम होगी, कहाँ पर अधिकतम होगी? तो वो होगी केंद्र पर ही, ऑप्शन नंबर ए। एक गतिमान आवेशित कण उत्पन्न करता है चुंबकीय व विद्युतीय क्षेत्र, दोनों क्षेत्र उत्पन्न करता है, यानी कि एक जो आवेशित कण है अगर वो गतिमान है, चल रहा है, तो वो तो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा ही, उसके साथ साथ चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न करता है। क्वेश्चन नंबर दस है कि डायनोम डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो डायनेमो से हमें दोनों धाराएं मिलती है, दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा। तो दस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दोनों धाराएं मिलती हैं। अगर दिष्ट धारा है, दिष्ट धारा जिस जनरेटर से मिलती है उसे हम लोग दिष्ट धारा जनित्र कहते हैं, और जिस जनरेटर से हमें प्रत्यावर्ती धारा यानी कि अल्टरनेटिंग करंट मिलता है उस उस जनरेटर को कहा जाता है प्रत्यावर्ती धारा जनित्र। ठीक है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए सूत्र है, प्रतिरोध ज्ञात करने वाला सूत्र आर बराबर क्या होगा? किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने वाला सूत्र, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आर बराबर बराबर बी बटा आई। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि जब चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उन गतिशील इलेक्ट्रॉन पर बल लगते हैं जिन्हें क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब होगा बारह का ऑप्शन नंबर ए, लॉरेंज बल। निम्नलिखित में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है? तेरह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा I R square. और विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहा जाएगा जनरेटर, क्योंकि विद्युत धारा उत्पन्न करता है। विद्युत चुंबक बनाने के लिए प्राय किस पदार्थ के छड़ का उपयोग होता है? तो नरम लोहे का उपयोग होता है, ऑप्शन नंबर सी। लघुपतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान होगा, लघुपतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का जो मान होगा वो होगा बहुत अधिक, बहुत अधिक हो जाता है। अनंत बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो बैटरी से हमें दिष्ट धारा मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 कि घरेलू विद्युत परिपथ में उदासीन तार का रंग होता है, उदासीन तार का रंग होता है काला। किस युक्ति में विभक्त वलय दिक् परिवर्तन का कार्य करता है? तो दिक् परिवर्तन का कार्य करता है, जो विभक्त वलय होते हैं ना वो दिक् परिवर्तन का कार्य करते हैं किस युक्ति में, मतलब जनरेटर में कि मोटर में कि गैल्वेनोमीटर में कि वोल्ट मीटर में? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, विद्युत जनरेटर में। किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र ऑप्शन ए में है सभी बिंदुओं पर समान होता है, बी में है शून्य होता है, सी में परिनालिका के सिरों की ओर जाने पर बढ़ता है और डी में परिनालिका के सिरों की ओर जाने पर घटता है। तो बीस का option number A is the correct answer, सभी बिंदुओं पर समान होता है चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि किसी छड़ चुंबक के अंदर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होगी? तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा मैं आप लोगों को याद कराई थी इंपॉर्टेंट समझते हुए, उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर, ठीक है, नॉर्थ से साउथ। तांबे की तार की एक आयताकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णी गति कर रही है, इस कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा में कितने परिभ्रमण के पश्चात परिवर्तन होता है? तो दो परिभ्रमण, option number A is the correct answer. तेईस नंबर क्वेश्चन है कि फ्लेमिंग के वाम हस्त यानी कि बाएं हाथ के नियम में बाएं हाथ की तर्जनी संकेत करती है, यानी कि तर्जनी जो होती है वो किस ओर संकेत करती है? तो इसका सही जवाब होगा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की ओर। ठीक है, अतिभारण के समय विद्युत परिपथ में विद्युत धारा का मान, देखिए ये 2019 में पूछा गया है, 15 में भी पूछा गया और 18 में भी पूछा गया है। तो अधिभारण के समय विद्युत धारा का मान अनंत हो जाता है, यानी कि बहुत अधिक बढ़ जाता है, तो 24 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। विभक्त वलय का उपयोग किस उपकरण में किया जाता है? तो विभक्त वलय का उपयोग जो है यूज़ वो विद्युत मोटर में भी यूज किया जाता है और विद्युत जनरेटर में भी किया जाता है, लेकिन उसमें अलग-अलग होता है ना, वलय अलग-अलग होता है। तो इसका सही जवाब होगा 25 का ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन 26 नंबर प्रश्न है कि विद्युत मोटर परिवर्तित करता है किसको, किस चीज़ में? तो विद्युत धारा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। जनरेटर जो है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है और मोटर जो है ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। ठीक है, अमीटर से निम्नलिखित में किसे मापा जाता है? तो अमीटर से हम लोग धारा को मापते हैं ना, तो ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिए। वह उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है वो क्या होता है? विद्युत मोटर। हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह है, वह क्या है? 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा ना, तो 29 का ऑप्शन नंबर सी, विद्युत 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा, option number C is the correct answer. तीस नंबर प्रश्न है कि विद्युत धारा उत्पन्न करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? तो विद्युत धारा उत्पन्न करने वाली युक्ति को, यह भी क्वेश्चन आया हुआ था, जनरेटर कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए। अब फटाफट आगे बढ़ते हैं, लास्ट चैप्टर बचा हुआ है उसका देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला सवाल है कि ऊर्जा का एसआई मात्रक होता है, आप जानते हैं ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल, फटाफट लगाइए। क्वेश्चन नंबर दो है कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए निम्नांकित में कौन सी गैस उत्तरदायी है? तो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो गैस उत्तरदायी होती है उस गैस का नाम है सी ओ टू, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस। हालांकि बहुत सारे ऐसे भी गैस हैं, मतलब अन्य गैस भी हैं, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में सी ओ टू दिया है तो सी ओ टू धीरे से टिक कर दीजिए। जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत है, तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए सूर्य।
क्वेश्चन नंबर फोर है कि आदर्श ईंधन से कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, <laughs> इनमें से कोई नहीं। यानी कि आदर्श ईंधन से कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? तो ना तो मीथेन होगा, ना ऑक्सीजन होगा, ना कार्बन डाइऑक्साइड होगा। तो option number D is the correct answer. सौर प्रकाश वोल्टीय सेल में सौर ऊर्जा को किस रूप में परिवर्तित किया जाता है? तो परिवर्तित किया जाता है विद्युत ऊर्जा में। सौर कुकर में भोजन पकाने के लिए किस ऊर्जा का प्रयोग होता है? तो ऑब्वियसली बात है सौर ऊर्जा का ही प्रयोग प्रयोग होगा। Option number B is the correct answer. निम्नलिखित में कौन ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है? तो सात का ऑप्शन नंबर डी प्राकृतिक गैस। सौर जल उष्मक का उपयोग गर्म पानी पीने के लिए नहीं किया जा सकता। कब? तो कब नहीं किया जा सकता है? बादल वाले दिनों में। सोलर कुकर में प्रयुक्त बर्तन प्राय निम्न में से किस रंग से पेंटेड होता है? मतलब किस रंग से पेंट किया गया होता है? तो नाइन का option number B is the correct answer, काला। सौर पैनल बनाया जाता है अनेक सौर कुकरों को संयोजित करके या फिर अनेक सौर सेलों को संयोजित करके। तो जी हाँ, अनेक सौर सेलों को संयोजित करके। Option number B is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि एलपीजी का मुख्य अवयव है। तो इसका सही जवाब होगा बी, नॉर्मल ब्यूटेन एवं आइसो ब्यूटेन। निम्न में से किस देश को पवनों का देश कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी, डेनमार्क को पवनों का देश कहा जाता है। निम्न में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन के रूप में नहीं किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा option number A, CNG gas. नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक है। क्या आवश्यक है? देखिए 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है ये, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यूरेनियम। पंद्रह नंबर क्वेश्चन की प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। ऊर्जा का मुख्य स्रोत है सूर्य। जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण निम्नलिखित में कौन नहीं है? 2014 का क्वेश्चन है और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, गोबर गैस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है? तो 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया है और सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर बी, नाभिकीय ऊर्जा। नरौरा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है ये। निम्न में से उत्तम ऊर्जा स्रोत कौन सा है? बहुत ही आसान सवाल, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी पेट्रोलियम तो दिख ही रहा है। आगे बढ़ते हैं, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है कि पवन विद्युत ऊर्जा में पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए? पवन का चाल कितना होना चाहिए आप लोगों को बताना है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं कर सकते हैं? बादलों वाले दिन। यह भी क्वेश्चन पूछा हुआ था। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा ऊर्जा स्रोत सौर ऊर्जा के व्युत्पन्न नहीं है?
तो वो है भूतापीय ऊर्जा। निम्नलिखित में से किस धातु से सोलर सेल बना होता है? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, सिलिकॉन। ठीक है, सौर सेल सौर सौर ऊर्जा को रूपांतरित करते हैं। सौर सेल जो होते हैं वो सौर ऊर्जा को किस ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं? तो वो रूपांतरित करते हैं विद्युत ऊर्जा में। सौर सेल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत में रूपांतरित करते हैं? तो इसका भी सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, नाभिकीय ऊर्जा। जल विद्युत संयंत्र जो है वो नाभिकीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है क्लास टेंथ के फिजिक्स का संपूर्ण ऑब्जेक्टिव कंप्लीट। अगर आप हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लेते हैं तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि एक भी क्वेश्चन फिजिक्स का आप लोगों का छूटेगा नहीं, क्योंकि जितना भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकता था पूरा फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा दी हूँ। तो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर अगर आप लोग का कमांड हो जाता है तो आप लोग एक भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आएंगे, बल्कि हर एक क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही सही लगा कर आएंगे। तो चलिए, आई होप आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में आया होगा। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई होंगी समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।